लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें सब्सक्राइब करें आपको यहां किसी किसम की तकलीव नहीं पड़ेगी सिस्ट विस रगुवी सिंग की अंग्रेजी जेलनी पड़ेगी वेलकम, वेलकम, वेलकम सब्सक्राइब करें रास्ते में कोई आपको दिक्कत तो नहीं हुआ, यह तो बड़ी पिकरती यह अपना हर्याजवाए बुकुल डेंप ब्लाडी फूल है आईए, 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 आईए मैंने कहा थानओ साबä, आपको इनके ऑढ गेलनी ही पड़ेगी लग, हम चानके अrukना है जाली कम चलाता है जबना बूच चलाता है जब देखाँ थाता है थाता है इज जाए पर उप्योगी तो लिए आप दम आप हुर दो हम समान रख करे आता है अःःख हरिया जी शाफ हभेली तो बात खूरूरत लेकन लेकन क्या साफ अरे इतनी खुर्सूरत हवेली, बरसाथ को मासम, दिन तो किस तरह कट जाएगा, लेकिन रात कैसे कटेगी, अब समझ यह साम, समझ गए ना, हाँ, आप ठिकर मत कीजिए, मैं रात को यहां सो जाओंगा, हाँ, आपको अगर अकले में डर लगता है, तो दर्वाजे पे चटा बार बार तुमारे ले पूछते का, तुम अपने घर जाओ, गो, अच्छा साब हम जात है, जरुवत पड़े तो याद कीजिए, हाँ, ठीक, ठीक है, यह हरिया ते बिल्कु लुलुलु है, तो समझते ही नहीं, हम सब समझते हैं, आपको आपके लिए तानी की बोतल का इं घूने के बहुत फुश्भाद हो थो हम भी घज हैं बापू, जा जा, सभेने सभेने जाना पड़ा, झाल बापू को नासता करुए लिए ने उत्फаж के जब से सवके उठा हैं तो रहे नाम का पाहड़ा रहा है, कोई काम ही ना कर दीता, दिख मेरी सेपर मा को सताएगा तो तेरी मेरी नहीं पटेगी पहले मा फिर कोई और समझा अच्छा ये देख हम तुम्हारे लिए क्या लाएं ये देख मैं रुक्या को दिखा के लाता हूँ लड़का बड़ा समझदार है हमका चानस देने के वासने यहां से चला गया अब एकाद ऐसन समझदार लड़का और पैदा कर दे आओ पहले इहा बैठो अब इह बताओ इतना खिलोला नाले का मतलब का है लड़के को बिलकुली बिगाड़ा चाहरे हो का अरे आज से तो हम तो का भी बिगाड़ना चाहे हैं इह देखो इह का अरे तु पहन तो ले आज हमार साधी का बरड़ है इसी कारण हम तो हर वास्ते है हरे काज की चुड़िया लिया है तो का याद है साधी की पहली रात को तो ऐसन ही हरे काज की चुड़िया पहने रही याद है वह ऐसनी रात अज फिर हो जाए अईसन बात करती, सरम नहीं आती का? इमा सरम का है की, तु हमार पत्ती है और हम तो हर पत्ती है रहां, एच चीज और राय हम तो हर वासले है इह देखा, का? देखा, इह बड़ी चमतकारी चीज है इह के अंदर एक बायोस्कोप है, जिसमें सारी दुनिया न ज़रा गए दिखाओ न, इह देखा इह तो मुन्ने का फोटो है यही तो हमार दुनिया है सांता यह जब बड़ा होकर पुलीस आफिसर बनेगा तब हरी मौन और फारिया का रुबाब देखना तो आ जब दुनिया है, कि अगरे दुनिया, तो कर दीजे फार अने लेकिन यह है कोल? तौन अने वो गोरी-गोरी सी इस तो अपने हरिया डैवर की भाइपा है, बेटी फिल्वुमेन सरकार लगो, चाम को बोटल या शीशी लाने की जुरूर पहीं पिल्कुल नहीं सरकार साब आपने मुझे बुलाया क्या नाम बताया तुमने अपना जी हरिया हाँ, हरिया, वो कुमर साब को फोन आया था साले नौ मज़े गाड़ी इसी को जुरूरी कागजात भेज रहे है तुम गाड़ लेकर स्टेशन पर चले जा जी मैं चला तो जाता लेकिन बात यह कि आज मेरी शादी की वो बरड़ है और वो जगना बहुत ज़रूरी है वरना कुमर साब को लाखों का नुक्सान हो जाएगा यह बात है फिर तुम्हे अभी जाता हूँ हरिया जी यह रख भीर कहा मर गया, एक घंटे से नदर नहीं आरा अरे उसको कोई मिल गया होगा सुनने वाला अपनी अंग्रेजी जाड़ रहा होगा कोई काम था अरे भी उसने कोई खाने का बंदवस किया है या नहीं उसके भरोसे पर मद रही है साब मैं काम करता हूँ मैं सांता से कह दूँगा वो आपको खाना दे जाएगी अच्छा यह लो यह क्या कर रहे हैं साब आप तो हमारे महमान है और हम जैसों के लिए महमान भगवान के बराबर होता है अच्छा अच्छा ए हरिया जी मैं खाना नौ बज़ खाता हूँ डॉक्टर ने मुझे जल्दी सोने लिगा अच्छा ठीक है मैं सांता से कह दूँगा ओ ठीकम ठाक नौ बज़े आकर खाना दे जाएगी अब मैं चलू आज़ो साथ खाना लए हूँ जी यहां नहीं उपर वाल कामरे मेर यहां पाद है यह टाफिक डाप कायो हो अगा अरे पहाड गिर गया है रास्ता बंद हो गया है काम चालू है कल दुपेर से पहले रास्ता नहीं खुलेगा कल दुपेर दुपेर दुप? हाँ फिर हमार मेहमान का का होगा और हम भी क्या कर सकते जो गिर्दाली लाल की मज़ी चला भाईया लाट के बुद्दूग घर को चेड़ा लाट के बुद्दूग घर को चेड़ा बचा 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 उनुछ, उनुछ कंँए नु मनँए रह सайтесь ठता उर कगे लोहे रचा हम मेद के लो हम सहाँ आरे खिर improvован मेद करते लोहेे यह हम आरे जम के सहां आरे एधा हम ac cancelled क्ष kangen के सहां सहां के लोडन के सहां आरे एधा हम आरे लोहेे यह appelleल दोंब गो फुब टो अबागा इंगा जुब टे चौपा थे चौपा जूदानेक पर भागा इंगा अबागा थे चुब एला तो अज कि आपे नुदा प्राइब टाइब में खभगा पारे रखे ऐसमाने की आपे टे ते पाफां कि बाजाने जाँ झान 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 झान. हाँ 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 हर्या की गाड़ी काड़ी में गिर गई बहुत तलाश करने के बाद भी उसकी लाश तत नहीं मिली मा बाबा कबे नहीं आएंगे मामी साक्या के यूं यक यक मर जाने का गम तो मुझे भी है तो मेरी पहन हो लेकर उसके रोने के लिए तो सारी जिंदगी पड़ी है गैंके किसी भी आदमी को युकी नहीं आता कि साक्या नामका को लीडर भी है इसलिए तो साक्या उनके सामने आने के तयार कुलिया था अबना तो अपना आदमी है वो तो इस रास को चुपा लेगा कि साक्या मर चुका है लेकिन वीस तारी को जो गैंकी मीटिंग होने वाली है अगर उनके सामने साक्या नाया तो अपना सारा कारोबार अपने हाथ से निकल जाएगा अरे भाया तारोबार हाथ से निकल जाएगा तुम मैं क्या करूँ मैं तो साक्या नहीं बन सकती ना साक्या के हुकम से बहुत से लोगों को सजाय मौत दीचा चुकी है अब उन लोगों की चाने वाले मौका पाकर तुमसे बदर लेगे क्योंकि तुम उसकी पीवी थी सबसे जद्धा ड़ता मुझे सूरच से है जिसके भाई को साक्या ने तीन मेहने पहले मुखबरी की जुरम में सजाय मौत दी थी अरे देखो भाई अब वो क्या है अबनाट! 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 एह! उणमस्त व में घाउ बाई भाई यमस्तुनि एँ अवीज दिन्दार, ये चिरो लंदार, चिरो आपको आराम की जुरूरत है हम आप लोहों को चानते हैं चानने में क्या देर लगती है अपने आपको तो चानते हो ना हम कौन है हम कौन है हम कोन है हम कोन है हम कौन है हम कौन है हम मैं आपको क्यों मजा कर रहे आप आपने जानते के आप कौन है? अबना तुम्हेने से वालों मैं पर्मी को बेचता हूँ वह इने ठीक करेगी हाँ अभी बेचता हूँ क्या हुआ? न्यूज, न्यूज उससे होच तो आ चुका है लेकिन वह अपनी जाहदाश को चुका है अब हमें ज्यादा वक्त नहीं लगेगा उसे यकिन दिलाले में के वही साकिया है बच गए हम लेकिन भाईया, उसकी यादाश लोट आएगी तो क्या होगा? कैसे लोट आएगी? हम लोटे देगे तब ना? इन बातों का फिकर तुम मत करो इन बातों का सारा इंतिजाम मुझ पर शोड़ दो, तुम अंतर जाओ नहीं मैं तुमें बीवी बनने के लिए थोड़े ही कह रहा हूँ सिर्फ बीवी के एक्टिंग करने के लिए कह रहा हूँ लेकिन भाया, यह मैं कैसे कर सकती हूँ यह मैं अगुख पर दुमिए जिस खेल में हम तुम है उस खेल में छोड़ी बातों के खाली किया जाता के पती कौन है, पती कौन नहीं है और बो कुरोडोड़ापा। का मामला है तुम जो प्लिज को, गो जिए प्लिज को, लिए खेल में तो में तो में एए आपे हमें? हेलो, हादो यू ? प्लिग बेटर? आप ही पम्मी है कब मॉन संख्या डार्लिंग संख्या को? हम सच के देखे हम सबदो हमको हमको कुछ याद नहीं भाईया भाया क्या वात क्या हुआ भाया इन्हें कुछ याद नहीं है कुछी देर है कि इनकी यादाश तो हो सकता है इतने बड़े एक्सीदेंस इनके सर्पर जो चोट आई है शायद यह आपनी यादाश खो चुके है अमरत इंजक्शन लो देखिजी जाजी कवराने के खुड़ बात नहीं थोड़े दिनों में आपकी सारी यादाश वापस आ जाएगी लेकिन जब तक यादाश वापस नहीं आती तब तक आप सिर्फ अपनी फीवी पम्मी का कहना मानते रहिए आप कार्बो करोडों का धंदा है अगर किसी को सरसी भी भनक पड़की के आप अपनी यादाश को बैठे तो खासा कुछ आएगा सब कुछ आपके हाथों से निकल जाएगा यह यह जरसल आपका इलाज तो सरफ आराम है लेकिन वो आराम तो आपको घर पहुंचने के पाथ ही मिल सकता है और अब सोचिए बिल्कुल नहीं ज्यादा सोचने से आपकी याद में पीछे चली जाएगी अब फिर सोचने के आपको जुरूरत ही क्या है हम जो है आप पे रहे हैं ठेगरी जी अब आपको इस फिकर मत कीजिए मैं तुम्हारी पत्मी हूँ तुम्हारी सुमरी यादे मेरे पास है साक्या को हम पांचों के सिवा और किसी ने नहीं देखा है अगर हम लोग आपस तो मिल जाए तो किसी को भी साक्या बनाकर अपने साथियों के सामने खड़ा कर सकते हैं हाँ कर तो सकते हैं मगर हमने ऐसा आदमी ढूंड लिया है तो अपनी यादाश तको बैठा है उसे यकीन दिलाना मेरा काम है कि वो साक्या है और अगर उसकी यादाश वापस आगई तो उसकी यादाश को लोटने से रोकना मेरा काम है सवाल सर्फ यह है कि तुम लोग इस काम में हमारे साथ हो या नहीं साथ में देने का तो सवाली नहीं हुचता गुड तब फिर ये तैय हुआ, कि साक्या को साथियों से मिलाना तुम्हारा काम है लेकिन, लेकिन क्या है? साक्या के शेयर का क्या होगा? वो तो हम चारों में बराबर से बांटा जाएगा, और क्या होगा? अब तुम लोग जाकर सिंडीकेट के सिलोर जूबली फंक्शन का दिजाम करो, बाकी सब कुछ मेरो पर छोड़ता है, ओके? ओके, बाई! इन दोनों को साक्या के शेयर उफर करने के क्या जरूबरत थी? लोट कर भी क्या सकते हैं भाईया, अभी तुम उनके हाथ में हैं, अभी, जिर्फ अभी, क्या मतलब? मतलब ये के साक्या को स्टैबलिश करने के बाद मैं इन साथियों को देख लूँगा, दोस्तों, मैं अपनी तरफ से, सिंडिकेट की इनर कमेट्टी की तरफ से, और अपने चीफ साथिया की तरफ से, आप लोगों का इस सिल्वर जूबली फंक्शन में स्वागत करता हूँ. आप लोग बड़े खुशनसीब हैं कि आज पहली बार आपको अपने चीफ साथिया के दर्शन करने का मौका में रखाए। अच्छी तरह, देख लिजिए, चूरत पहचान लिजिए, उनको ये मौका ना जाने फिर तब मिले, ही रज़र वशिये। आपको दोगाए। है, है फ्रों में आपाटी प्लाव हाटी है, फ्लीज है हाटी काउन है बो गुस्टाफ इसने साक्या पे गोली चलाने की हिम्मत की आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं के ऐसी मीटिंग्स में किसी किसम के आम्स या थ्याद लाने की इजाज़त नहीं I'm sorry friends, क्यूंकि ये गोली साक्या पर चलाई गई थी इसलिए हमें सब की तलाशी देनी पड़ेगी नहीं, नहीं मैं कुछी किया, मैं गड़र नहीं हूँ ये ये साक्या जाब पेवा कुफ मत बनो, चीफ साक्या का नाम इज़त सुनिया जाता है पागल होगे हो दीरच ये सारा नाटक इसलिए किया जा रहा ताके लोगों को बालों मूचाए कि साक्या कितना सख्त आत्मी है वक्ताने पर अपने खास आद्मियों के लिहास में नहीं करता, समझे इन्हों मत, चड़ा मेरे साथ चड़ा चीफ, ये हमारा बहुत पराणा साथी दीरच है इसे पिछले कई दिनों से इस किसम के कई दोरे पड़ चुके है इसने सूरिज पर भी गुली चलाई थी, क्यों सूरिज? आ हाँ चीफ, मैं बाल-बाल बचिया था अपने इस साथियों से पहली बार मिलने खुशी में आप इसे माफ़ा दीजे नहीं तो को हल्की सजादे दीजे डॉक्टर, आप ही बताएगे मैं आपकी तरह से हुकम देता हूँ कि दीरच इस मीटिंग से चला जाए और इसके इससे का बोनस बाकी के तमाम साथियों में बाढ़ दिया जाए क्यों चीफ, आपको मन्सूर है? हाँ, हाँ सुरज, क्यूंके दीरच हमारा बहुत पराना साथियों और इनर कमीटिंग का मेंबर भी है इस्ते मारतो में से इससे जाए हाँ, हाँ हाँ अच्छा, लेगे अतेंसिफ क्यों हाँ खिरह में अच्छा में मה से प्माभ प्याग में अच्छा झालता है। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है शमसेर सेंग मर चुका है है जी और तुम ने उसे मारा है नहीं चीफ आपको कुछ गलत गलत पहिम हो गई है चौदा जुलाए रात को साड़े नौ बजे उनके रेस्ट होस के गराज के पीछ नहीं चीफ नहीं चीफ आज आपको जनुम दिन है इसे माफ कर दो सुनिल के बापो आज ठीक 25 बरस हो गये तुम्हें इस दुनिया से गये थी सुनिल को देखकर खुश तो होते होंगे न किसी दिन सपने में आकर कह जाते शांता तुमने तो कमाल कर दिया हम तो तुझको बे सहरा छोड़ाये थी पर तुमने मेरा सपना पूरा कर दिया सुनिल को पूलिस अबसर बनाए बिना चैन नहीं लिया तुमने पोश मैं यह आपकी चैन रुपेकम बनी आडर शाइन कीजी यह लिटिये आपका मनिया डराने में कभी एज दिन भी देर नहीं हुई देरी कैसे होगी भाया हम जब कभी उसको दूद पिलाने में लोरे सुनाने में देरी नहीं की तो वो देरी कैसे करेगा अरे भाया ऐसा हीरा बेटा भगवान दुश्मन को भी दे अले गई आपको कौन सी निसकी चाहिए जो विसकी बच गई वो हमें चाहिए हमें जो चीज पसंद नहीं होती हम उसे खत्म कर डालते हैं और यहां भी बहुत से ऐसे लोग मौजूद है जो हमें पसंद नहीं यह हिरा यह जो तोड़फोर किया उसका हिसाब कौन चुगाएगा हिसाब लेगा कौन रहे पहल लोगा तो लेना झाल यह यह कि आच़दून है 좀.. इस परने सान companies अ हमार साथ, अ हम एचat बाहन longtemps कि आफे सरद काल तंज कृची जूआ पहमार साथ, तुम्मिलना जाए हमारी बहुत दिनों से तुम पर नदर दी हम तुम्हारी बहादुरी की ताद दी शुक्रिया है तुम चाहो तो हमारा एक बहुत बड़ा काम कर सकते हैं अजी किसकी गर्दन तो नहीं है हुकम कीजिए दो मिनट के अंदर बिजू हाँ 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 ताकत तो हमारे पास भी बहुत कम है मुझे कहीं जाना है तुम इस वक्त कहां जा रहे हो हम यह भी जानते हैं आई जी की लड़की तुम्हारा इंदार कर रही है कमाल है अरे आप कहीं पुलीस या CID में तो काम नहीं करते हैं यह क्या वही मकसद की बात मैं समझा नहीं यह पच्छीत अजार है क्योंकि आई जी की लौती बेटी मुझे से प्यार करते है करेक्ट यह वक्त है आने का देखो मैं के चले जाने तो नहीं तो नहीं तो क्या प्यार करोगी देखो सुनिल मुझे गुसा मत दिलाओ मैं तुमारे लिए जान दे सकता हूँ माय फूट छींगा दे सकते हो जो आ अरे मैं तो अभी मनाने ही वाला था सोचा हां पहरे जगड़े का पूरा मजा ले लूं तो मनाओ अहां होलड एट होलड एट होलड एट माटा अभी मैं मनाने शुर करता हूँ कभी तुम आग हो कभी तुम पानी क्या चीज हो दिल बर जानी इसी पे तो सब दिल बिल मेरा ले लिया हत दीवाने मैंने बुरा क्या किया कभी कभी आख हूं कभी कभी पानी मैं भी क्या चीज हूं दिल बर जानी किसी पे तो सब दिल दिल तेरा ले लिया दिल रुबा तुने बुरा क्या किया दिल रुबा तुने बुरा क्या किया हुआ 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 है चोरी छुपे किया करें तेरे नजारे तरस तरस कहां तलक हम बेचारे फिर कब जाने आना होगा कुछ तो लेकर जाना होगा आगे बढ़ो मिया मुझे समझा है क्या कभी तुम आग हो कभी तुम पानी हाई क्या चीज हो दिल बर जानी इसी पे तो सब दिल विल मेरा ले लिया हच दीवाने मैंने बुरा क्या क्या हच दीवाने मैंने बुरा क्या क्या क्याओ और लेष्ग आदाल कक मैंने पुरा क्या हुआ क्या ठीजे कि लिता खुलो तिल का पन्ना पता चले तो एक बार नाम तेरा मेरा कहां निखा है यार खुलो दिल का पन्ना पता चले तो एक बार नाम तेरा मेरा कहां लिखा है यार मैं तो जानू जब तु आया तुझको देखा तुझको पाया ओ ओ ओ ओ ओ जिसे चाहो मिले नहीं ऐसा भी क्या कभी कभी आंक हूं कभी कभी पानी मैं भी क्या चीज हूं दिल बर जानी इसी पे तो सब दिल बिल मेरा ले लिया हट दीवानी मैंने बुरा क्या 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 हट दीवानी मैंने बुरा क्या क्या हादल रुबा तुने बुरा क्या किया अरे सुनील का गया सुनील बड़ी देर करदी महर्दा आते आते आप सुनील आप जी यह रही आपकी फाइल बड़ी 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 अब आप बाखी की पेमन में कर दीजिए बड़ी के पैसे लेकर क्या करोगे सुनील जब के तुम खुद बाती नहीं रहने वाले मैं उन्ही लोगों की यहां बुलाता हूँ जिने यहां से वापस जाना नहीं होता दोखा इस धंदे में दोखा लेड़ाओ इसे और पुलीस के मुद पर रावट साथ बंद कर दो मेराओ मेराओ आये अरे भाई चंगु बंगु एक चुरूट प्रिलू चुप साला चुरूट के उलात चल अरे वाई आ कि दर लाओ यहां तुम भी आ गए बैठो अहां तुम भी पुलीस के मुख भी बनावेगा लेकिन क्या फाइदा पुलीस कोई फाइदा नहीं पुलीस ना तुर्वबर्ट को बचाएगा ना तुमको तुर नाम क्या है? तुर नाम क्या है? मेरा नाम सुनील है और मैं तुम्हें यहां से ले जाने आया हूँ अलो चलो चल्दी करो अप ही नहीं दर्वाजे पर पह रहा है अप इंका डड़ी अंधा है उसको मालूम नहीं के हम बुरे दंदे में फसा है इतना टाइम हो गया हम उसको कुछ पैसा नहीं भेजा इधर बन पढ़के माल खारे लाए पैसा कैसे भेजेगा अब मालूम तुम अजी भाई साम यह नोट आपका है क्या किदर? यह नोट, यह नोट जान की खायरियद चाहता है तो चाविला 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 प्यूँ प्यूँ प्युँ अवे चंगु मंगु हम माचेज जून रहे थे आपनों कमा कॉमज माचेज से प्यूं बढ़़े आप अवाप को लियों से चैनली कारके, समान दर्मा प्रेंदा! जलाओ, बेलाओ, बेलाओ, बेलाओ! जलो, माटके किनारे करेो जाओ! जलो, मरने से पहले इस हीरो को ये सिगार तो पीले रहे दो! मैं अब से चिला रहे हैं तुमनो तुम्हारे सुनते ही रहे! क्या ग्रूमे? पीले नहीं यार! जब सही यहां पे आया सिगार चिला रहे! पीले! पीले! हाह! सजय जार अईयात स्प्वार्ण कर दो झार। प्यश्वार्ण प्यार्ण बार एडर बार बार थरल और प्यार अज़ाँ औरोरो स्पल गुष्टार। और भी गज़ाँ आर एके लगाँ औरोर आरो प्रेवार खल अज़ाती रोर अज़ाँ और बीज़ारे नहीं है ही वार्वी टूवार डु़ोझाँ अज़ारे झाल अज़ाँ रोबर्ट, रोबर्ट, तुम्हें भगवान माफ करनेगा रोबर्ट, इस गहन के लीडर नाम बता थो रोबर्ट, कौन हो? कौन हो रोबर्ट? साख्या, तर, तरामपूर साख्या, तरामपूर साख्या, तरामपूर वेल, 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 तरामपूर, चौन्गर्चुलेशन्स यह तरामपूर, मगर दुख इस बात का है, कि मैं अपने इनफॉर्मर रोबर्ट को नहीं बचा सका सर पर तुम्हें कोशिश तो की, साख्या का नाम जानने के लिए मैं अपनी और तुम्हारी जान की बाजी लगाने के लिए भी तयार था मिस्टर सुनिल कुमार सस्थी रावर्ट के बारें तुम दरा भी न सोचो I am proud of you साइक्यो सर इस देश के इतने बड़े समाज के दुश्वन का पता लगा कर तुमने इस देश में पैदा होने का हाख साबित कर दिया है और मुझे यकीन है कि एक दिन साक्या को गरिफ्तार भी तुम ही करोगी सर मैं आपका यकीन कायम रखूँगा लेकिन मुझे साक्या के फाइल मिल सकती है क्यों नहीं? समझ लो फाइल मिल गई सब्सक्राइब करने के क्या दुरू उतान पड़ी मैं तो यह कहना ही भूलगी कि आज मेरी गर्फ्रेंड का बर्थते है तो डिनर उसी के साथ होगा घर कब तक आओगी? दिनर के बाद सारे नौ बज़े का शोर देखने का प्रोग्लम है उसके बाद आ जाओँगी ओकी डैड? ओके, ओके सार, अब मैं भी इजासत लूँँ क्यों जल्दी में हो? नहीं सार, जल्दी में नहीं हूँ वो सुन, मैंना मतलब अरे भाई, कुछ दिल बैठो, गफशप करेंगे, फिर डिनर के बाद चले जाना अच्छा सार डिनर के बाद सार? हाँ, डिनर यानि खाने के बाद सार, बात दर असल ही है कि आज मेरी एक सहेली का बर्डे है ओ, सहेली का बर्डे है यस सार आज मेरे एक दोस्त का बर्डे है अच्छा, और उसके बाद 9.30 के सिनेमा का शो यस सार आपको कैसे मालूम सार बर्खुरदार, मुझे सब मालूम है कौन सी लड़की है, कौन सी सहेली है, किसका बर्डे है अब तुम मेरी बेटी सुनिता से छुप छुप कर कैसे मिलते हो सार लेकिन एक बात का ख्याल रखना साक्या वाली बास सुनिता के कानों तक न पहुंच रे पाए सार, मैं अपने फर्स के जिम्मेदारी को अच्छी तर जानता हू ठीक है, साक्या का मामला ताय कर ले, उसके बाद एक जिन बैठ कर आराम से तुम्हारी शादी की तारीख ताय कर देंगे, ठीक है, सार, यू कैन गो सुनिल, मज़ा आजाए अगर ये रात कभी खतम न हो, हम यूही बैठे रहे, एक दुसी का हाथ पकड़े हुए, मुहपत की चान निमेना आये हुए, उरते रहे, इन मोबतियों की लबो पर पर लगा कर मुझे तो कोई अतराज नहीं, मगर जिंदगी भर उरते रहना, कुछ बोरी नहीं हो जाएगा, चलो मां से चलकर पूछ लेते हैं, तो मुडने की बात कर रही है, और मां पर कतरने के लिए, कैची तलाश कर रही है क्या नाम है बेटी, सुनीता, ठीक से देख लो मा, ना पसंद हो तो साफ साफ कह दो, दूसरी ले आऊँगा, ऐसे बखबख करके सीर खाता होगा तुम्हारा भी, अरे मा, जब इसे पता चला कि भगवान के अश्यवासे तुम हो, तभी तो मुझे शादी करने राजी पत्रों को, तीन उद्योगपतियों को, दो पैलोटों को, और एक डेड़ फिलम वालों को, सिर्फ इसलिए ना करती है, को वो बिन मा के थे, इसे मा के सेवा करने का बहुत शाख है, अच्छा, मैं अभी आई, तब तक तुम चाय बनाओ, मेरी चाय में तीन चमन शक्र डाल अरे, ये क्या करें बेश्रम, गोने वाले पती पर हाथ उठाती है, मा, मा, मारती है मुझको, हाँ, क्यों परेशान कर रहा है उसे, अरे, मा, लो बेथी, पहन लो, बाजी, जब ये तीन बरस का था, तब से इसकी बहु के लिए गहने बनवाने शुरू कर दिये थे, हम लोगों ने, एक कंगन भी बनवाया था, वो तो इसे पाल कर बड़ा करने में पीक गया, इसे मैंने बचाय रखा, इसके पिता की तरफ से, इसे स्विकार कर लो, बेथ पिता जी के पौँ तो तुम छू नहीं सकती, मैं भी जब पिता जी के पौँ छू ना चाहता हूँ, तो मा के ही पौँ छू लेता हूँ, देख लो, तुम्हें देखकर पिता जी खुश हो रहा है, बहु पसंदा ही पिता जी, बीटा, जो लोग चले जाते हैं इतना याद की वहाते हैं अब लगता है जन्दगी में सब कुछ होने के बावजूद भी कुछ भी नहीं तराम जारे तू जलकर मल चुलेगा जारा टेंगा इतने साथ ही मारे गए लाखों का माल तबाह हो गए और हमें क्या मिला तेरा चला हुआ चेरा और ये नकली फाइल वह से रॉबर्ट भी हाँ से निकल गया राबर्ट तू मर गया जी लेकिन मरने से पहले उसे पुलीस को क्या क्या बताया है तो खाल जानता है खर तुम देखे जा चुके हो अब तुम्हें यहीं फैक्टर में रहना पड़ेगा पुलीस का कोई भरोसा नहीं कहां से किदर से किस रूप में आ जाए सले को मिल गए जवानी हाई राम शीवपूर आ जा गया का? अरे भाई यह धरम पूर है तो आरके शीवपूर जाना है ना हां तो बस इधर ही उतर लो हर आदे गंटे पर श्यूपूर के लिए बस चूटाते है बस लबक्लो यानि पचली गली से निकल लेओ बिलकुल निकल लो निकल लो आ रहा है रहा है रोजगार की तलास माँ अच्छा गुरू सुनो चुना धरमपूर में भी रोजगार का बहुत प्रबंद है तुम कहो तो टिक ले अगर तो हार मशावरा हो तो चाय करन में हर जी क्या होते है तो हर नाम का है हमार नाम हमार नाम है भोलाना चत्रवेदी बनारस वाले बाल ब्रमचारी वल्द त्रवेणी पसाच चत्रवेदी बनारस वाले वल्द बाल मुकुन त्रवेदी बनारस वाले वल्द बस बस मत करो जल्द हमार नाम बाके है होट कि मालकिन रोजी बर्बूजा क्या मज़े की चीज़ है शेरनी है शेरनी अबे साले बेओडे कौन है विज़े रहा है रोजी रोज का हिसाब रोज करते है चाल ठोड़ना चाल बान बीडी की आउलाद रोजी की होटेल में मुफत खाने से जूते भी मुफत में खाने पड़ते हैं यह एंडे बड़ी प्रताप मोण शेरो साले के कपड़े और बेच जालो उतार कपड़े बजी वाले कपड़े उतार लगे इंगे सामने नहीं जेप कीदर है इधार है यह एरे पच्छाइस रुपाय है यह चुट्टे पैसे आप कपड़ा पेनके जा सकता हो ना जा जा अंतर जाई को रहा हूं लेकिन तुझे देख लोगा आरे जाना तिरे जैसे समोसे बहुत देखे आरे जाना हुआ है अरे मोरी मिटसी मया मिल गई जवानी हाय रहां यह लड़की है कह बड़े का चत्ता अरे बड़े का चत्ता नहीं बड़े भाई यह तो शहद के मक्खी का च्त्ता है गुड का असा दिल है इसका तूंगा और बनारा सिपान की तऱा मीठा हुँ निया मुर्गा मुर्गा मुर्गी का पती मुर्गा मेम साहम हम से पूछो हम बतावत हैं हम हम हैं हमें भोले नाथ ब्रमचारी बनारस वाले हनुमान भक्त जिसम के सक्त दिल के गरम जुबा के नरम आखो में शरफ चन्ना जो हो रहे गहरम है थोड़ा ज्यादा होई गुआ भी तर hy आप अपना ही परिश्ट देदो मेम साहाब अप उनका नाम रोजी है रोजी अरे रोजी हम तो और या अब नइन रो चाहरे मत कर कि आख लक्र नहीं कर रहे मैम साहाब बात यह है कि हम डेकार आध्मी है रोजी रोटी के तलbase में निकले थे तो रोजी में टो मिल अधा काम बन गवा, अब रोटी भी मिल जागी भाईया क्या आप बक्वास कर रहा है साला बारतीय नारी और साला अरे बिटिया बहुत खैरियत हो गई कि तुम छोकडी हो रोजी मेम साब, हम दो इराय है कि आप उका रख लो, ऊपर के काम के वास्ते अरे हमको यहां रख लोगी मेम साब तो बड़ी चकल्दस रहेगी ए तुमको काम देने का कौन बोला अरे काम देने का आज नहीं बोला तो कल तो बोलोगी ने मेम साब रोजी से रोजगार धेर दूर थोड़ी रह सकता है अरे भाईया बांके बिहारी बाजपे चल अपने पैसा से यहां चाहा तो पी सकते हैं ना अरे अरे कब चाहा भेजना अंधिस लाना भाईया बाल में कुम हमारी कार के सामने स्कूटल पार्क करने की हिमत किस ने की पहले स्कूटल पहले स्टेंट में ख़़ाता साब अबे ओ शिवाज रीकल की दो पतल गाड़ी में रख अबे उदर क्या देखता है उसको मत मारो नेया अदमी है वो ये लो थाड़े साथ सो रूपया दाम बढ़ चुका है अकॉंट में लिकलो अकॉंट तो पिछले बरस का पून नहीं मिला अबे विनौद इस लड़की के तेवर बहुत है तो ऐसा कर साड़े साथ सो बाग प्यार कर ले या भरी जवानी है क्यों रिए अरे मोरी मिट्टी मा मिल गई जवानी हायराम कौन है बे अरे तो हार बाप है वैसे हम आदमी बहुत सीधा साधा लेकिन अगर हमरी बात लगी हो जादा तो है साहब के प्यादा इतना बताओ हमको क्या अपना पूरा परिचे दे की आधा पूरा परिचे दे बत्तमीज अरे भाईया पूरा पर्चन नहीं समलेगा तुम दोनों से एक काम करो ई बखत आधे परिचे से काम चलाए लो लो झालो बताँ मारा पूरा प бок 1 अईूर्श अ प्णा शुम था है प्रुम टेजी को निब टे जो डेक वा जो जा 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 जब और जा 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 है जा जाना जा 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 है क्यों टूह कर दो अंद है हर गॉर झालू और यॉर जक्रो पने सτίId गांड आखी कर अच्छ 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 अज़ ऐसे लोगों से ब्यापार करने में गाटा ही गाटा है अरे मिम सहब मुसीबत में काम आने ही के तु तनखाप आते हैं न हम्रे हं पचाज siák नुक्सान घू कौन था राय साब का अखलोता लड़का पता नहीं राय साब जैसे देवता अदमी की घर में साइतान की दर से पईदा हो गया इस इलाके में वह हाथ किसके पास है जोने हमारे एक लोते बेटे पर उठने की इमत की यह सब हो कैसे डैट बात यह होई कि हम ब्यात्मिन गली बार में गए तो वहां के लड़की के साथ कुछ बहस शुरू हो गई एक अजनवी वहां बैटावा था जो बीच्व टबक पड़ा और बिना कुछ कहें सुने जगड़ा करना शुरू कर दिया इतनी सी बात पुरू कौन था ओ आदमी जाए चोटे आदमी के मुलगने से आपी कि बतना भी हो नहीं उमेश मैं इस इलाके के हर आदमी कोई अच्छी तरह समझा देना चाहता हूं कि मेरे बेटे पर उठने वाले हाथों का क्या हशर हो सकता है लिए उस आदमी को मेरे साम इस तरहा है लिए याप्या आदमी को मेरे बेटे अजय को सकता है लिए आदमी कोई आदमी के लिए बेटे आदमी को को अजय को सकता है। आई साहब किया वह बत्तमीज जिसने बलदेव पर हात उठाने की कोशिस की थी कोशिस नहीं सहाब हात उठाया और तमीज सिखलाने की कोशिस किया तुम्हारी ये मजाल है अपना हात ही जेब में रख लेओ अभी हमरी मजाल देखा कहा है आप पावन हाथ की है हलक से जाके लगेगी मेरे बेटे की तरफ जो हाथ उठता है वो काट दिया जाता है हम लकड़ी का हाथ लेके नहीं आयसा अगर यकीन नाये ता अपने बेटे से कहिए कि एक बार फिर से उधरे का रुख करे और रोजी में सहाब से बत्तमीजी करने की कोशिस करे खन के गार न दें ता हमरा नाम भी भोला नात बनारसी नहीं यह खून कोई लावारिस नहीं है सहाब मुदा हम का करें पहाद समाना आदमी पर हाथ ने उठा सकते लगने इत्ता सुन लीजिये औरत की इजट कांट समान होती है एक बार टूट जाती है तो टूट जाती है पर जुड नहीं सकती रोजी में साब आपकी बेटी हो सकती है आपकी बहु हो सकती है साहब चले जाओ यहां से चले जाओ ठीक है साहब क्यों कारी निर्चण में ओदी के आप सबस्ट है निर्चप हो चले गवाओ ठीक हो घंट क्योँार बाओ ताच ठाच बाँ, बाँ का मना क्यों हो एह जिर्चप तुम्हारे डारी में न जाने उसे क्यों छोड़ दिया है लेकिन उस कमबख्त कवार को सजा जरूर मिलनी चाहिए और वह सजा तुम दोगे पनासी, तुम इदर क्या करता है? उन महल को देख रहा है हो, तो राय साब का महल है हाँ, फिर तो बड़ा खांदानी महल होगा सुनाए, राय साब ने बहुत पापड़ बेला है उस महल तक पहुचने में भंदा का है राय साब? पैक्ट्रीज है, बोट से, शिप से बोट अरसे तो भी है कड़ोरों का बिजनिस होता है स्टीमर से और काका होता है तुमारा सर होता है बातों में लगा दिया ना चलो जाके सो, कल मेरे को तुमको शॉपिंग पे लेके जाने का है चलो चलो ला अरे हम इसमें मंजद नहीं दे सकते हैं आप हमको कहां लेकर आगए रोजी मिम साहब जबी भी भी ये सामा लेने आ तो इसे दे देना, ये मेरा आदमी है, ये ले अवो बया, ये तेरा आदमी है? हाए, और नहीं तो क्या तेरा आदमी? मिरा मतलब है हम रोजी में सब का काम करते है ए, माजी घेन, ताजी पापलेट है बस कि अई Carrillo Jurduschill लृफ कर बता पाप्लेड नहींर सब्सक्राइप ओण जा लव्य इंइ क्या refers निइंगcking खष्ण लृपंज ख़ो प्रosition मेंच़ बंगुशद अरी है कि हवा में सास लेने से हमरा ब्रहमचरन नस्ट होता है हम इन मचरियों में नहीं पसने वारे में साथ अरी बराइटी इक बार मिलके जाए नहीं दिर से या प्यार सूरत है देख जरा दे कैसे पसंद ना आए दिरे तुझे मोहनी मूरत है एक से एक कोई बेला कोई चंपा कोई तारा कोई चंदा मैं काजा नूरम का गूरक धंदा इक बार मिलके जाए नहीं दिल से क्या प्यार सूरत है देख जरा दे तुझे पसंद ना आए दिरे तुझे मोहनी मूरत थे एक से एक है, है, है ने कसा बूल गँ ये रसके गागर ये चलके प्याली ये बंद बातल शराब थी इनको पेंगे नसीबावाले देहती हूँ जुट क्या क्यो पापाजी तुसे सच केंदियो सोडियो मैं की जाना रामदा गो रख धन्दा इक बाद मिलके जाए नहीं दिल से या प्यारी सुरत देख जरो देख कैसे पसंद ना पाएगी दे तुझे मुहनी मुरत एक से सुन्दर से लेरकी है चीज ऐसी दुनिया चुडा दे इसके लगी एक दिन मुझे भी दुनिया के आगे I love you कहते कभी सुन्दर से लेरकी है चीज ऐसी दुनिया चुडा दे इसके लगी एक दिन मुझे भी दुनिया के आगे I love you कहते कभी नहीं बोले नहीं बोले जाने तु है कैसा बंदा मैं का जानू राम का दो रख धंदा मैं का जानू राम का दो रख धंदा है एक बार मिलके जाए नहीं दिल से का प्याद सुरत है देख ज़रा दे कैसे पसंद ना आए कि रितुझे को जोननी मुरत है एक से करती हो चीची कैसी ये बातें उनको सरम लाज बिलकुल नहीं मैं तो अभी से हूं पानी पानी क्या हो जो कुछ हो जाए कहीं करती हो चीची कैसी ये बातें तुमको सरम लाज बिलकुल नहीं मैं तो अभी से हूं पानी पानी क्या हो जो कुछ हो जाए कहीं गोरी मारो नहीं बंदा सिधा साधा मैं हूं बंदा मैं का जाने राम का गो रख धंदा मैं का जानो राम का गो रख धंदा में का जानू, प्राम का गूरा कृदना! गल अपे, शीमाखनां कृटanovा हमा, खफ़िस्तू झाल का जानू, का ज़कर ऑन। रोजी, रोबर्ट आया है क्या, रोबर्ट my son, अरे तुम कब आया है बेटा, रोजी, बत्री जला दिया ना, अरे रोबर्ट, रोबर्ट तुम बोलता क्योन यू बत्री जाओी जाओ रोसला क्योना चाहिकर साइ बत्री बत्री अरे चाहिकर साइल बंचात्प, बन्चात्प रांबोफ बन्चात्ians достаточно! पarthyलिगी सक्पानो परकेवनाँ очень game, बन्चात् genau क्यot. कि खाहिए भान्ग भानो रूजान्ग, भानो रिर उन मांग! कि अख्थाएक! कि र्ख्थाएक!!! बाला! अर्फ थांग! झाल! राल! कर दो! कर दो! कर दो! कर दो! बतलो! रोजी, जब रॉबर्ट आये, तूसे कहना कि हमने उसका बुट इंतजार कियो रोजी, रवट के आने तक हम तुम को भॉला के हवाले करता है भॉला, गॉट, बैस, गॉट, बैस, बैस, बाबा, बल्कुत चार के बल्जा बाबा पुली स्टेश, इंस्पेक्टर तिवारी, क्या बोल रहा हूँ, मैं राय साथ बोल रहा हूँ, बल्देव की बेवकुफी की वज़े से हनीमून होटल में आग लग गई है, बल्देव के खिलाब कोई रिपोर्ट लिखवाने आए, तो, मैं देख लूँगा, मिस्तन साथ, अच्छी बात है, नमस्ति, क्यों मैं, ये तरह बाप का घर है, जो धड़ता चलाया, रपट लिखवाया है, बहाद दिवान जी के पाच जा, वो ना ही लिख रहा है, पोट क्या है, रपट तो बिल्कुल जरासी है, मित्तल सामने रोजी की दुकान महाग लगवाती है, जाना सुबूत है तेरे पास, ये रिपोर्ट के टायम सुबूत पूछेगा कानून कबसे बन गया सहब, अच्छा, कानून भी जान गए, तो जाता है कि नहीं, अच्छा, हम तो जरूर चले जाएंगे सहब, लेकिन आप भी कुरसी पे धेर दिन नाही रहे वाला, आद में करना कि कोई हमसे बोला नहीं समझ गयो, कि कुरसी बाप का नहीं है, सरकार का है, सरकार का, जैहिन साल अच्छी उंकी क्योलाद बोजी मिम सहाब याद करने से कोई भाइदा नहीं है हम बिलकुल अटिल होगे पनार से पापा कुजर किया, रापट कुम हो गया और हम याद करने के वास्ते और रोने के वास्ते रहे गया नहीं, मिम सहाब, रोने से कुनो फाइदा नहीं है देखो आप बहादुर छोगरियो, हाँ एक बात हम कल रात से सोच रहे थे कि आपके डैडी को मारने वाले हमरी चलास में आय रहे है हम नहीं मिले तो आपके डैडी पर हम नहीं बोल दिया तो हम कहा सोच चाते हैं कि हमरे यहां रहने से आपकी जान को भी खत्रा है तो तुम भी बाग जाओ जादा सा जादा वो लोग हम को भी मार डालेगाना कि रोजी में तुम्हारे बाप की जगा तो नहीं ले सकता लेकिन मैं तुम से ये कहनायत है कि तुम अपने आपको बे सहारा मत सवाशा कि आप से किस ने कह दिया साब कि रोजी में साब भीक मांगने लगी इनके गम तकलीफ को अपने धन के गाली देते हैं आपको सरम नहीं आ रही पटोरी अपने इस खुड़ा करकट पटोरिये मैं तुम जैसे आद्मियों से बात करना पसा नहीं करता हुआ बात नहीं कर सकते दो सुनिये आपका पैसा गया तेल बेचने हम माइकल सहाब के कातिल को कभी छमा नहीं करेंगे कमाल है पहले तो आग लगवादी और अब चले हैं जलों पर रुपेओं का नमक छिड़कने उन पर घुसा करके मैं अपना अपमान नहीं करना चाहां लेकि सवाले नहीं पैदा होता यहां की पुलिस तो किसी खास के मुठीमा है क्या लाम है तुमारा रहां भोला फाली भोला नहीं सहाब तिरी भोला नात बनारसी तुम्हें अपने आप से दुश्मनी करना खुबादा है हम किदे रहेगा मैं कभी धंकी नहीं देता सिर्फ हुकम देता हूँ इसे माफ कर विजे साब हम गरीब लोगीं अपने लोगों को अमीर लोगों से बात करना नहीं आता लेकिन बनारसी एक बार ठीक बुला रोजी ये रुप्या नहीं लेगी बाप तो बजार में खरीदनी कुछ चीज नहीं फिर ये रुप्या किस काम का मेरी तरफ से चर्च को दे देना बार बार तोरा जनम दिन आब है अर बार बाग के पाने लगा पे तू पइदा हो हर सनी बार की हमरी है आर जूट अरहाईं अरहे बाके सब खैरियत तो है नहीं इसी खैरियत साल में एक बार ही क्यूं आवत है भाया जब अडाय हज्जार पान का बीजा लगत है अरहे राय साथ के लाड़ले बल्देव सिंग की सालगीरा है और हमरी तो चांदी होगे यह बाई या चांदी अरहे भी अबांके हम आज तक कोनो बड़ा आदमी का दावत्मा सरीक नाई हुए है तो एक काम करो कोनों तर्की भिडाएके हमका उठ दावत में सरीक करवाये और इमेम सहाब को भी लपक लेंगे बाई या लपक लेंगे आने वाला रही देखो अरे कभी कभी तो हनमान जी के भगत की बात भी मान लिया करो भाई नहीं जाने का आप उनको पहले बोला आग बल्देव लगाया अभी उसके बड़े पाटी में जाने को बोलता है ची इसलिए बोल रहा हूं रोजी मेम सहाब कि जिसने हमरे घर में घुसके आग लगाई है उसके घर मां हमें भी तो घुसना पड़ेगा साइद कोनों सबूत मिल जाए बनारसी हमारे लिए इतना मुसीबत काई को उठाता है हम कौन लगता है तुमारा हम मेम सहाब आप हमको घर समझ रहा है ठीक है हम चलेगा मिस्टर जैन जैराम जी की सरकार हम आपसे माफी मांगने आये हैं सरकार ओ दिन हमसे बड़ी गुस्ताकी होई गई जो हम आप जैसे देवता आदमी के साथ बदकल्मी कर बाइठे लानत है हम पर का कहते नोगा अंग्रेजी हो या हिंदी सब मालानत लानत प्रख्षाब बारह से मिच्टेक होई नहीं करेंगे हाँ नहीं करेंगे तो हम अंदर जाएं सरकार ठीक है जौउ अरे निकल ले ओ पटली गली से ना भागलो यह कहे के आपने किसें अंदर में जाने दिया किसें क्यों जाने दिया माद खुद नहीं आफाथ किसी खास तोफा लाने की फिकर में होंगे अबने सब गोस्तों को प्राया है जनाम दिन मुबालक हो बेटे आशिर बादी जी देड़ जी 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 जुड़ा जी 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 जुड़ा जी जुड़ा जी जुड़ा बेटे ये तोफा में आज के दिन के लिए बचा के रखा था ये मेरी और तुमारी मुम्मी के दरोस है टाग इस ब्यूटफॉ रहे साहब जी जनम दिन के सुब मौके पर हम लोग तसरीफ लाएं है ये तो हमरे हाथ से फूल सुई का रहेंगा नहीं आप ही दो लफज सिफारी का टांक दो इनको बेटे आज के दिन दुश्मन को भी माफ करते हैं इनके फूल सुटाएंक वह सेट जी वह इलो जनम दिन मुबारक हो और मेनी मेनी कौंची कहते रहे? मेनी मेनी हपी रटेंस दे अब अजूर आपका इजाजत हो तो हम लोग थोड़ा खुशी का इजहार करने ऐसे मोके पर खुशी का इजहार कैसे? कुछ नाच के गा के हाँ, जरूरी हम खुश रूएं तेंक्यू ताद ये कुछ नहीं कुछ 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 मुझा कर दो जाने हमारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाट है तुम्हारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाट है तुम्हारे रंग महल के रंगी नजारे पंधन के बैठे है जाने हमारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाट है तुम्हारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाट है तुम्हारे रंग भरे फुल्वा का लेलो नजराना मगई महो बेका पान सुहाना पान खाओ जानी तो लूट लो जमाना बाबु हमारे बास चांदी न सोना आये गए हम तो प्यार के मारे जीओ जीओ प्यारे क्या ठाट है तुम्हारे रंग महल के रंगी नजारे और बंधन के बैठे हैं जानी हमार जी ओ जी ओ प्यार क्या ठाट है तुमार जी ओ जी ओ प्यार क्या ठात है तुमार PAPA, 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 PAPA चुज़ो कभी हमसे भी आके भी दोड़े थोड़ा तो सोचो थोड़ा तो समझो हमरी हसीना तुमको पुकारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाथ है तुमारे रंगी महले के रंगी नजारे बंथन के बैठी है जानी हमारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाथ है तुमारे जीयो जीयो प्यारे क्या ठाथ है तुमारे कि नाम बनर सी मेरा सुनते हो बबुआ, फिर भी किसी का मैं तो लगवा ना भगवा, ऐसा कभी प्यार से चलेगा हमरा जदुआ, ऐसा कभी प्यार से चलेगा हमरा जदुआ, कैसे, ऐसे, तुमरे गले से ये पाहो का खंदा, उत्रे नहीं कोई लाख उतारे, ऐजी ओ, जी ओ, प्यारे, क्या थाट है तुम्हारे, रंग महल के रंगी मजारे, बंधन के बैठे है जानी हमारे, जी ओ, जी ओ, प्यारे, क्या थाट है तुम्हारे, जी ओ, जी ओ, क्यारे, क्या थाट है तुम्हारे, हुआ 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 ह सर, मैं सुनील बोल रहा हूँ, सर कैसे हो तुम, सब ठीक ठाक है? जहां सर, बिल्कुल ठीक ठाक यहीं हनीमून होटल में मैंनेजरी कर रहा हूँ, सर किसी को कोई शक भी नहीं हो सकता ओ, देट्स वंडर्फुल, वंडर्फुल और सर, कुमार जिन्दा है वाट? हाँ, सर आग मुझलने के वजय सुफ़ता सारा चहरा भी बढ़ गया है फिर भी मैने उसे पैशान लिया वो राय साहब के साथ था, सर राय साहब कौन? राय साहब यहाँ वालों कि छोटे बोटे सा भगवान है और तुमारे लिए? सर, कुमार के साथ होने का मतलब है कि राय साहब का साक्या सो कुछ तालोग हो सकता है और इस स्टेज पे मैं यकीन के सब कहनी सकता हूँ सर थैंक यू साहँ सर और वो जी वो मैं मतलब कि वो हाँ हाँ, हिस किजाने की जरुवत नहीं सुनता बिलकुल ठीक ठाल है और कुछ पूछना है और कहना है? जी नहीं जी नहीं जी नहीं जी नहीं इस नौर फैर डाडी आपने मुझे ये क्यूने बताय कि सुनील ओफिसर है? तुम्हे मेरा फोन नहीं सुनना चाहिए था आम सॉरी डाडी लेकिन मैंने इस ख्याल से फोन उठा लिया कहीं आप जाग ना जाए लेकिन जब मैंने सुनील की आवास सुनी तो तो मुझसे रहा ने गया बेटी हां एक बात का वादा करो ये बात तुम अपने तक ही रखोगी एक शर्त पर मुझे सुनील से मिलना होगा इंपस्बल बेटी इस इंपस्बल अरे बात अले अरे इगंटी से काय खेले तो मिम सहाब बोलो का चाहीए पेले आप बोलो आप की तारीफ हम अपने मुझसनी का तारीफ करें मिम सहाब अल मुक्तसर ही है कि हम यहोटल के मैनीजर हैं और हमरा नाम है भोले नाथ बनारसी पान पान को शौफर आएगा सौफ तो हम फरमाते नहीं लेकिन खाय को कहिएगा तो जरूर खा लेंगे आपकी आतिर आली मैनीजर के नाटे पूछ रहे हैं कहा सेवा करें हम आपकी मुझे एक Air Condition Room चाहिए Air Condition Room तो इस होटल मा नहीं है वैसे बाकि सब कमरा Condition मा क्या मुसीबत खेर मुझे एक अच्छा सा रूम ही दे दीजिए अकेले रहिएगा क्या इरादा है कहा कहा बास करें मैम साब अरे हम हनुमान जी के भगत हैं यह लीजिए रेजिस्टर और नामपता भर दीजिए ओफो मैं तो ठककर चूर हो गई हूँ अल्ना गालत करें सस्ते को रेजिस्टर लेकर मेरे कमरे में आ देए वही नामपता भर दूँगी आईए चलिए अरे आगला की मुरी जवानी मा बहुत सांदर कमरा है अरे बहुत ताजी हवा अंदर आती है और ताजी हवा काम बिल्कुल अलक से चार्ज नहीं करते हाई राम 200 रुपय रोज का किराया इधर का 200 रुपया रही चुपवा अरे ऐका कर रही है थावा हम बदनाम हो जांगे यह देखिए, यह देखिए, देख लिया, मैं मैं कहता हूँ कि आप यह दरवाजा फौरन से पेस्तर खोल दीजिये, नहीं तो मैं सोर मचा मचा कर सारे मुहलेवालों को बुला लूँगी, बुला लूँगा मेरा मतलब है, अरे जालिम, जालिम न, इसको कहता है, खाया पिया तो नहीं पकड़ेंगे, क्यूँ, हाई, फिर हो गया, क्यूँ, बात दरसली है मेम साब, इधर आओ, का है, हम आपकी तरह तो है नहीं, हम एक सारीप आदमी है, क्या, मैरा मतलब है कि हम ही सस्रूई होटल के वास पे अपनी, बेवफाई तो नहीं कह सकते, अच्छा, अगर वो इस वक्त यहां आजाए तो, है, तो हम उसका हाथ भी पकड़ लेंगे, और उससे प्यार भी कर लेंगे, लो आ गई, है, तुम यहां कैसे आ गई, बस आ गई, और यहां आकर देखा, कि तुमने मुझे बिल्कुर पैचाना ही नहीं, आदे खंटे से कमरा दिखाता है, अब भी देखते हूं, मैं पी डव्लीट के रेस्ट हास पे ठहरी हूँ, ठीक है, मैं शाम को वही मिलने आजाओ, पनार सी, दर्वाजा खोलो, जाजा, दर्वाजा, बंद करके कमरा दिखाता है, बेशरम, मुझे दर्वाजा बंद करके कमरा देखने की आदित है, इनको आ मैं साब, तुम छुप रहो, अभी भार चलो, तुम्हारा ख़बर लेता है, अरे मेनेजर सहाब, एक में, मेरा बुंदा, इनके कुड़ते में अठक गया था, शुक्रिया, खुदा हाफे, अरे मुप्थू, बदनाम सवरिया, तोरे कारण, इसको कहते है, मिट्टी में मिल उसको गंगा जमना का गाना याद था, उसने सवालों कि वो बहचाड शुरू करते हैं, मैं ये पूछ रही हूं कि वो मेरी परचाई की तरह हर वक्त तुमारे पीछे क्यों लगी रहती है, उसका नौकर हुए है, वो चाहती है कि मैं इश्क जादा करूं, और काम काम, अच है कि शादी के बाद रोज दो घंटे मुक्या लगवाओंगा, हुए, साइंक्यू अधर भगवाद, साइंक्यू, ये बिजली भी बड़े काम की चीज़े सुनी था, अगर मैं तुम से गले लगने वो कहता, तो तुम हजार बहाने करती हैं, अगर गले कभी नहीं लगती ह है कि शादी से ठीक एक दिन पहले अपने घर के हर कमरे में कोई ऐसा गजट लगवाओंगा, जो हर दस-दस मिरट के बाद बीजली चमकाती है, और क्या-क्या प्रोग्राम है, भाई, मर गए, प्रोग्राम तो बहुत सारे है, फिलाल इरादा ये है मैडम, कि शादी से पहल कि शादी के बाद सारी हिंदी फिल्मों के सारे लफसाज़वाओंगा है और शादी के बाद? शादी के बाद शिफ अनग्रेजी फिल्मों के साथ। तुम जा आए जाने का जी तुने चाहता मगर सुनीत, तुम जाओ, सुबह होते में भी निकल जाओंगी तुम साक्या की किसा तुमाम कर क्या हूँ, मैं वर्माला लिये तुमारा इंतजार करूगी सुनीता, अगर मेरा कृतव्य है हाँ सुनील, मैं तुम और तुमारे कर्तवे के बीच नहीं आना चाहती, जाओ, अपना फर्स पूरा करो ओकी मादम, आजिवेश ऊना फर्स पूरा कि और ऊती ही जाओ. कर्यों ही जाओ, की जा जाती है, जाओ करुछ कर दुट कर दूए बत्सित कर दो दुट कर दो जो आप आप थोड़ी मुश्किल में लगती हैं, हम अपकी कुछ सेवा कर सकते हैं पता नहीं क्या गडबर होगी गाड़ी में विनोद, तेक Sure, anything for a friend आप यहां की तो लगती नहीं जी नहीं, ऐसे ही यहां से गुजर रहे थी, गाड़ी खराब हो गई यार, इसमें तो कुछ ज्यादा ही गडबर मालूम पड़ती है मेरे तो बस की बात नहीं है Oh my God अरे हामारे होते भवन को क्यो याद करती है अब हमारे साथ चले, यहां ही पेक पेट्रल पौंप है वहां से फोन कर दीजीगा के रच को वागर गाड़ी ले जाएंगे आएए ना आपको तकलीफ तो नहीं होगी ची हाँ तकलीफ तो बहुत होगी लेकिन आपको इस घने जंगल में क्रेले छोड़के जन अच्छा भी तो नहीं लगता है ना आएए आएए बेट है शुक्रिया यह कहां जा रहा है आप शॉटकुट ले रहा हूँ गाड़ी रोको रिलाक्स बेबी रिलाक्स गाड़ी रोका मैंके तो गाड़ी रोको गाड़ी आए हर पाड़ी रोको रएए झाड़ी बुट पाड़ी बुट ऑड़ी बभा पाड़ी कर अख़ कर रहा बपक पक्पक अख़ झाल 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 मैं मैं झाल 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 आप अप प्र नाप आप अप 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 क्या करें? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है एक्सिडेंट उसकी गाड़ी या लाश के पास लाकर लुटका देते है मेनेजर साथ, जा पुलिस्टेशन फोन कर दीजी मैं तारज जिल पर कार नंबर 3978 का बहुत जबरदस्ट एक्सिडेंट हो गया है एक्सिडेंट एक्सिडेंट कैसे हुआ यह सब कौन थे वो लोग डाट वो जी वो अचानक इतने लोगों ने हम पर हमला कर दिया के जल्द बाजी में हम लोग किसी को पहचान ना पाए है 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 हलो पुलिस्टेशन एक रिपोर्ट लिखाओ इडिए है ना पड़ेंग्य में राय बहादूर गोपाल्दा स्मित्टल बोराहं ओ इडिए हम आंपड़ेंगा चाहिए कॉई भी और ना और और जिया बैंना पड़ेंगा च्छ कॉई है कि और आता हूं अब्य आता हूं हज़िक है है अप्तमीर साजों फोन पर बात कर रहा था मैं मैं को आप एक कम्प्लेंट लिखवाना आप कमाल है आपकी भी कम्प्लेंट सुने लगी लेखवाई है आज कुछ गुंडों ने मेरे बेटे बल्देव पर कातलाना हमला किया कहा मनोरी के जंगलों में अब ये नाटक बंद नहीं था नैन तारा जील पे था जब मैं कह रहा हूं कि मनोरी के जंगलों में था अगर वो मनोरी के जंगलों में था तो फिर नैन तारा जील के किनारे ये घड़ी कहा से आ गए जवाब दीजिए तमीज से बात किए मैं तमीज से बात करने की तंखा नहीं पाता हूं अरे श्री गोपाल मित्तल अगर मेरे हाथों में फर्ज की हतकड़ी नहोती तो अब तक आपके बेटे और फिर उसके लाश को कोलियों से चलनी करें अपनी हैसियत मत भूलो अपनी है तो नहीं भूल पाता हूं मित्तल सहब नहीं भूल पाता हूं कि मैं कानून का रखवाला हूं इसलिए कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता है जानते हैं आपके बेटें ने क्या किया है उसे बताता हूं आईए आईए मेरे साथ आईए यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए आपने गौर से देख लिया, मिस्टर मित्तल, अब आप मेरी बात गौर से कुई मैं बल्देव को फासी दिलाए बगार चैन के सांस नहीं लोगा नहीं, बल्देव इसा नहीं कर सकता, मैं नहीं मानता हूँ आपके मानने नहीं मानने से कुछ नहीं होता मितलता, आज तक ये बात मैं मानता हूँ कल अदालत मानेगी, परसो फासी घर का जलाद मानेगा लेकिन, हो सकता है ये मर्डर विनोध ने किया हूँ, वो भी दोसके साथ था अहां, हो सकता है, जरूर हो सकता है उस आद्मी ने किया है जिसके चेहरे पर सुनीता के नाखुना ने अपनी जान और आपरू बचानी खोश में खराचे डाली जिसके चेहरे का खुन सुनीता के नाखुना भर हुआ है आप अपने बेटे का चेहरा दिखाएंगे मैं अपने बेगुना बेटे को एक मुझरिम की तरह तुम्हारा सामने लाने की जरूत मैसूस नहीं करता कानून के हाथ से डरिये मित्तल सहब आज तक जो हाथ मेरी तरफ बड़ा है सेसपी कुमार उसे कार दिया गया मैं आज तक की बात नहीं कर रहा हूँ मैं कल की बात कराओं आने वाले कल की मित्तल सहब मैं तक की बात काई मैं की फच्छ सथे ऑाले की तो है थजहाँि मैं याले की खचतोह्त करने प्रफ़ाम्ने, वेसे cost प्रफ़ और tack तैटी पेठे, मेरे प्यार में कोई मिलावट तो नहीं थी तुम्हारी मम्मी के देहान के बाद मैंने मा बनने की भी पूरी कोशिश के तुम्हारे बच्पन के सारे आंसो मैंने अपनी आखों में ले लिए मैं रातों को जागा कि तुम्हाराम से सो सको मगर इस गई रात के संदाटे में मैं अपने जवान बेटे से पूछने आया हूँ मेरे पुडापे का मतलब क्या है बेटे मैं कुछ समझा नहीं समझा तो मैं भी नहीं हूँ बेटे इसलिए तो तुम से पूछना आया हूँ बाप और बेटे की बीच सिर्फ प्यार ही रहना चाहिए ये तुमारे और मेरे बीच जूट कहां सा आ गया तुम ने मुझे जूट बोलकर अपनी जवानी और मेरे बुड़ाबे का पान किया है बेटे मैं आज आपसे सच बोलतु है डर गिया था जिस सच से तुम डर रहे हो वो मैं जानता हूँ बेटे मुझे बचा लेशी देटे मुझे बढ़ने से डर लगता है बेटे मैंने आज तक तुझे कभी रोने नहीं दिया तुम भी वर्ती में हो और मैं भी वर्ती में हूँ मेरी तर देखो मेरी आखों में देखो बिल कुछ सुखी है कोई आसु नहीं है रोने को मेरा वीजी चाहता है सुनिता मेरी एक लौती बेटी थी लेकिन मैं रोंगा नहीं तुम्हारे इलाके के एक जानवर ने मेरी एक लोती बेटी को रेप करके माँ डाला है उसकी लाश तुम्हारे आसु नहीं चाहती अपने अपमान का बदला चाहती है अपने गातिल के लिए सजाए मौत चाहती है सुनीता के कातिल को सजाए मौत जरूर मिलेगी सर पुलीस आई है पुलीस को मैं देखता हूँ तुम बल्देव को खुफिया रास्ते से नीचे ले जाओ चलो हाँ क्या है तलाशी का वारंट मेरे घर की तलाशी यह घर ना मंदिर है ना मर्चिद इस धर ने एक कातिल को परादी कोई कातिल है या नहीं इसका फैसला तुम नहीं करोगे बल्देव बेगुना है बल्देव बेगुना है या गुनागार इसका फैसला आप नहीं करेंगे जनाब जाओ इस घर की तलाशी शुरू करो और जो कोई रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश करे उसे गोली मार तो बल्देव याद करफ। अाहोँ बोजय को. हुआ कर दो दो हुआ कर दो प्वान साथ, बल्देव का हविले में कहीं पता नहीं चला यह कतल का केस है राय साथ, जब तक कातिल को सजा ना मिल जाए, यह फाइल बंद नहीं हो आप बल्देव को कुछ दिनों तक छुपाय रख सकते हैं, हमेशा के लिए नहीं, जएहन अजीब सर फिरा लड़का है, कभी-कभी इज़त करने को जीचाता है, तोटता है ना चुपता है जुकेगा भी और तूटेगा भी, अभी तक हमने पूरी कोशिश ही कहा की है, दुनिया के इस बाजार में हर चीज बिकती है, अगर दाम ठीक लगाया जाए तो, यह भी बिकेगा लेकिन, शायद जरह महेंगा बिकेगा बलदेल की जान से महंगी, इस दुनिया में कोई चीज नहीं है आप! आप? आप तो आप मुचे जानती है मै भोला मेरे नाम Rai Behadur Gopalda Sumфittal है आप सुनील की माँ है मुन्ना मेरा मतलब सुनील इस वक घर पर ना है आप अंदर आकर बैठे ना आता ही होगा जिनाए शुक्रिया मैं जल्दी में हूँ आप सुनील को सिर्फ इतना कह दीजेगा के राय बहादुर खुद दोस्ती का हाथ बढ़ाने आये थे एक बाद अपने बेटे को समझा दीजेगा जब मेरा हाथ दोस्ती की तरफ बढ़े तो दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है और अगर दुश्मनी की तरफ बढ़े तो दुनिया की सबसे बड़ी मुसीबत है ठर्या की गाड़ी खाड़ी में गिल गए बहुत तलाश करने के बाद भी उसकी लाश तक नहीं मिली वही चेहरा, वही चार, वही आवास एह मुन्ना के बाबा, तो हरिया ड्राइवर से राय सहाब कुपाल दा समित्तिल कैसे बिंदेव जरूर मेरे साथ कोई थोगा हुआ है मा, मा एह मा, यह तुम्हारी आखें लाल क्यों रो रही थी ऐसे ही, जरा किल्का पड़ गया राय सहाब आये थी कहाँ, यहाँ? हाँ, दोस्ती का हाथ बढ़ाने और क्यों नहीं लेता दोस्ती? इतने बड़े आदमी खुद चल कर आये थे हाँ, मैंने आज के तुम्हारी कोई बात नहीं टाली लेकिन इस बार हाथ जोड़ के तुमसे बिंती करता हूँ प्रातना करता हूँ उनसे दोस्ती करने क्ली मत कहना वो आदमी ना दोस्ती करना जानता है, ना दोस्ती करना चाहता है और सबसे बड़ी बात तो ये है मा के, उनसे दोस्ती करना, तुम्हारे बेटे के लिए सबसे बड़ा आपमान हो मेरी मानो मा वो सिर्फ अपने बेटे और कतल की सजा से बचाना चाहता बेटा? हाँ मा, वो अपने एकलोते बेटे को बचाने के लिए कहीं भी जा सकता है एकलोता बेटा, इतना बड़ा है जवान है, दाज जाद मुस्से चार-पांच सल चुटा होगा वगर आज वो जितना बड़ा है, उसे और बड़ा नहीं होता मैं उसे सुनीता कतल के लजाम में फांसी चड़वाए बगर चैन के सास नहीं लूँगा मा चाहे कुछ भी हो जाए मा, ये बैट किसका है? उनीक का है शायद फूल गए है हाँ? फूल गए? वो कोई चीज भूलते नहीं है मा मैं दावे के साथ कह सकता हूँ वो जान बूच कर अपना ब्रीफ के से हाँ छोड़ गए फूल भी सकते हैं बिटा लोग तो बड़ी-बड़ी बाते फूल चाते है एक बक्से में क्या रखा है? मा मैंने कहा न तुम इस आदमें को नहीं जानती ये तुम्हारे बेटे से दोस्ती का हाथ बढ़ाने नहीं बलकि तुम्हारे बेटे को खरीदने आया है चला किदर? उन्हें ये बताना बहुत जरूरी है मा कि तुम्हारा बेटा विकाव नहीं है ए बगवाद आओ आओ सुनील आओ बेटो खाना खाओ मैं रिश्वत देने वालों के साथ बैट कर खाना नहीं खाता जनाब अरही ये ब्रीफ केस में तुम्हारे घर भूल गया था जिया और दोबारा ऐसी भूल ना होने पाए मेरा घर कोई लॉस्ट और फाउंड डिपार्टमेंट नहीं और नहीं इमान बेचने कोई दुकान है मेरा इमान मेरा पेशाई नहीं बलकि मेरी जिन्दगी है और जिन्दगी के साथ ही जाएगा ठीक है अगर तुम्हारा इमान तुम्हारी जान के साथ ही जाएगा तो यही सही मगर मेरी जान इतनी आसानी के साथ नहीं जाएगी रायसा और अगर जाएगी भी तो आप के बेटे बल्देव को आसी के तख्ते पे चढ़ाने के बादाएगा तुम कमजोर हो गए हो ताकिया के सामने इस पुलीस के छोकले की हैसियत ही क्या है इसे खत्म करना तो तुम्हारे बाई हाथ का केल है कुमार जस्टिव आज तक हमारी तरफ आँख उठाकर देखने की हम्मत किसी की नहीं हुए लेकिन यह S.P. सुनील कुमार शायद उसे हमारी दुश्मनी का अंदासा नहीं है है और और कुछ चाला भी तो नहीं है खतल के तो से वो किसने बनाए होटल में दो कस्टमर लोग बात करता हो दिदर इछ है परसो कार्निवाल का भीर बढ़का में भागने का प्लान करता है वो कराहने कर्थ बहाइना। करता ह получается बहुता है में प बहुता है भैके वक उन्हें है हुँ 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 लेज अएटो पस्ट आएटो नीजियो । लेज प्रर तेशन ल्ड़ब्न ही थैसाँ लेज खुड़ थैसटन लेज़ को सुड़र्ण ही मिलाओ drift लेज प्रर तेशन लेज़गर थैसेशन लेज़गर रहे दमिझेट को शीखने हैं। मेरी राहे मेरी बाहे या छोड़ो छोड़ो मेरी राहे मेरी बाहे या यह है प्यार की हत्रकडी विसको, सेशन, विसको लेला, लेला कटपड़ी आंखे लिए खरी जंक्षन पे में तौदा नजर किससे लड़ी लट गई प्यार की अठकड़ी दिसको, स्टेशन दिसको दिसको, स्केशन दिसको छोड़ो छोड़ो मेरी राहे मेरी बाहे सिट्टी बजी पिट्टी आया करूं क्या में हसी दिल जरी पास मेरे पिकट भी तो नहीं मुश्किल ये हाँ कैसी पड़ी पड़ गई प्यार की हथकड़ी दिस्को स्टेशन दिस्को छोड़ो छोड़ो मेरी राहे मेरी बाहे की हाँ की हाँ की हाँ की हाँ की देल भे प्याँ कि करतों कि सारव प्रॉब một झाल कि दर उंग कि I रुको नहीं लोगो मुझे ठोकरे खाने दो दले लगो प्यार कर लो पर मुझे जाने दो मैं तो चली उसकी गली पहन के यार की हत कड़ी डिसको टेशन डिसको ओ छोड़ो छोड़ो मेरी दाहे मेरी बाहे याँ छोड़ो छोड़ो मेरी दाहे मेरी बाहे याँ चलो बल्दे, भाग चले प्राइब व्राइब नोग्रे, भाग भी अचा वाफ़। बाइब को अिल्च, बाइब का लिएमर दोगार, बाइब का लिए में प्रदका अपशा में अज़ोगा है बाइब का व्राइब कहा व्राइब का व्राइब श White कर दो कर दो कर दो कि अजय को कि अ झाल झाल! हमने इसे बहुत रोपना चाहाँ सरकार, मगर ये सुनील की मा है ना बंड करो एनाटक अब सुनील की मा नहीं है क्यों नहीं, मैं उसके बेशरम बाप की तरह छोड़ी हूँ जो अपने खोन को पहचानने से इंकार कर दूँ और हाथ जोकर अपने खोन के पिछे खुच पढ़ जाओ अब किसकी बात कर रही है हरी राम ड्राइवर की जो मेरे सुनील का बाप है हरी राम मैं जानता हूँ अरे नहीं आप भला कैसे जान सकते हैं अब आप हरी राम ड्राइवर थोड़ी है अब तो आप ठेरे राय सहाब गोपाल दास मित्तल पर तुमको अपनी दवलत से उतना प्यार नहीं होगा कितना मुझे अपने बेटे सुनील से हैं अपनी सुनील को इस सिंदूर के बिना पाला है मैंने और सुनील के लिए इस सिंदूर को मिटा भी सकती हूँ मैं वारत पुमेश पुमेश यह है यह सुनील की मा है यह कहते है कि मैं मैंने हूँ कोई अरी राम ड्राइवर हूँ और इनके बेटे सुनील का पिता हूँ और इनका पती हूँ बगती है पैसे वलों को इश्यदार यूही पता हो जाते, चुप चाब यहां से चलिजा और अपना धक्के मार के बाहर निकाल दूगा हाथ लगा के तो देख कमीने, मैं तेरे राय सहाब की पत्मी नहीं हूँ, हरी राम ड्राइवर की पत्मी हूँ, जिसने मेरी आपरू बचाने के लिए एक आदमी का खून कर दिया था, और अपने बेटे की जान बचाने के लिए मैं भी खून कर सकती हूँ यह भी चुपचा आप देखते रहे गए, अरे, मैं तुम्हारे बेटे की माँ हूँ, शान्ता, शान्ता, जिसके लिए तुम उस दिन हर एक आज की चूडिया लाए थे, सुनते हो, ए सुनिल के बाबा, आँ तो रिशान्ता है रहे, तो रिशान्ता, जलत, आँ तो रिशा हम तो रिशान्ता हरे, तो रिशान्ता, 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 तो रि वाँ करियो कर दो है याँ कर दो याँ भी। वन्य जेक्शन बेश्ड है वी काम की हो आरद वी आरद वोई भी थी इसक्ता बन चाहिए इस वक्त आप यह दवाई ठाली जिया आपकी तवीय चीद नहीं है कॉंदेवाद कॉंदेवाद इस हादिसे से इस वापस लाठा है इस कोली काया से सरफ बारे घंटे तक रह सकता है इसलिए हम इंजेक्शन चल से चल दाने होंगे तुम्हें सकरो इसी वक शहर चले जाओ और सुबह तक तुम्हाम इंजेक्शन लेकर वापस चल आओ जाओ इसलिए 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 अब अबदाप किस इसके इलाज के लिए खर्चे की फिकर मत कीजिए इससर नौकर ही नहीं एक भरोसे का आदमी भी है और दोस्त भी है जी इसलिए अबदाग आपने मुझे, दोस्त का? हाँ, दोस्त, तुम शकर मत करो. तुम भी मेरी जुम्यदारी हो, और तुम्हारे बाल बच्चे भी. अरे? यह क्या है? आप, आपने मुझे, आप! सादा मुझ बोला मुझा. बोलने दीजिये, सहाब. जुबान बंद होने से पहले, बोलने दीजिये. मैंने आपका नमक खाया है. मैं नहीं, वो यह नमक बोलना चाहता है. मलिक, आप, आप साक्या नहीं है. क्या कह रहो तुम, क्या कह रहो तुम? क्या कह रहो तुम? जुक, जॉक्टर उमेश, आपकी यादधाश, न लोटने की इंजेक्शन आपको दे रहे हैं. और इस पाप में, मैंने भी उनका हाथ बटाया है. है? कौन हुए? आज से पछेश साल पहले, पहेते हुए दर्या में से, मैंने आपको निकाला था. क्या पता? वही आउरत आपकी पत्नी हो, जो उस रात हावेले में आई थी. हाँ, हाँ, हाँ. अमनाथ! आज से पछेश साल पहले, पहेते हुए दर्या में से, मैंने आपको निकाला था. क्या पता? वही आउरत आपकी पत्नी हो, जो उस रात हावेले में आई थी. क्या पता? वही आउरत आपकी पत्नी हो, वही आउरत आपकी पत्नी हो. आपके पत्ते हो, आपके पत्ते हो, हम तो रिशानता है रे, तो रिशानता, तुम्हरे बेटे की मा उस दिन तो नौकरों से धक्के मरवा कर अपने घर से निकाल दिया था, राय बहादुर गोपाल दा स्मित्तल, आज मेरे घर में क्या लेने आये हो? मैं कुछ लेने नहीं, पूछने आया हूँ, आपको रह क्या गया है? बहुत कुछ, आज मेरे खास आदमी ने मरने से पहले बताया कि मैं, मैं राय बहादुर में हूँ, और उस दिन आप कह रहे ही थी कि आप मेरी पत्नी है, ना कुछ समझ में आता है, और नहीं कुछ याद आता है, पहले मैं अक्सर ये सोचा करता था, कि मैं कौन हूँ, याद करने की कोशिश भी करता था, लेकिन फिर हार गया, जब कुछ याद ही नहीं आता, तो सोचने से क्या फाइदा, वो लोग भी मुझे यादास दवा करने की दवायां दे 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 दे, लेकिन आप तो जानती होंगे मैं कौन हूँ, बढ़ाईए, मैं कौन था, आप से बिच्रा कैसे, क्यों बि वारिश हमेशा मुझे ये चैन कर देती है, ऐसा लगते है जैसे मुझे कुछ बताने की कोशिश कर रही है, लेकिन बताने ही पाती है, मैं बताती कूँ, वो भी वारिशी की एक रात थी, आप हवेली के किसी महमान के जरूरी कावजात लाने स्टेशन गए हुई थी, तुम चले गए, मैं तुम्हारी नई हरे काँच की छूडिया पहने हुई थी, पुलिस वाले बोले, तुम्हे इस दुनिया में नहीं रहे, मुझे काँच की चूडिया तोडने पड़ी, शांदा, बहुत तो खुड़ाने पड़े होंगे न, कि पुम्हे थाले बहुत बहुत हुम्हे दुनिया रहे, पुम्हे पुम्हें तो पुम्हे तोहा हुआ. आओ तुम्हारो बेता सुनी, तुम्हें देखकर खुशे से पागल हो जाएथा क्या हो? सुनी ही तो इस सो खत्रे में है तुम्हें मेरा जीना मुश्किल कर दिया था और मैंने तुम्हारा मरना असान कर दिया है मुझे फासी पर चड़ाना चाहता था और आज खुद जिन्दगी और मौत के बीच लड़क रहा है तुम मुझे मार सकते हो बल्देव मगर इस वर्दी को नहें क्योंकि ये हमारे देश के कानून का प्रतीक है और फिर मेरे मरने से तुम्हारे बचने का कोई रास्ता नहीं निकलेगा सुनीता के कतल के जर्म में फासी तुम्हे जरूर मिलेगी हाँ हाँ बच्पन कब पल्रा याद आ रहा होगा ऐसी साब हाँ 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 यह अपके सब क्या कर रही रहा है यह तो सुनील की मा है यह सुनील की नहीं तुमारी भी मा है और सुनील तुमारा अब बड़ा भाए है तक्दीर में हमारे साथ ऐसा चक्करश लाया के हम सब की जिन्दगी अकेली रह गई सुनील का बच्पन अपनी मा के साथ और तुमारा बच्पन अपने पिता के साथ और आज जब हम सब का अकेलापन दूर हुआ तो जा वेजे अपनी बड़ी मा के पाऊं चो और अपने भाए को छोड़ दो अगर अपने बाप के लिए तुम्हारे दिल में जरा से भी इस्जत है प्यार है तो अपने इस गलत रास्ते से अट जाओ जाओ अवर रसा बदोडे आपने लूमार में जाओ R gaan पाया भेपो प्रियो neither तुम्हारा बाप भी अच्छी तरह से जानता है कि इसकी तक्दीर में सरफ एक ही बेटा लिखा है इसलिए वह तुम्हें सुनील की जिन्दगी पर खुर्बान करना चाहता है और जिस्वे तुम आजाद करा रहे हो यह तुम्हें फांसी के फंदे पर ले जाएगा यह शक्ष यह भी अच्छी तरह से जानता है कि आज इसका एक बेटा मारा जाएगा लेकिन वो तुम नहीं मारे जाओगे मारा जाएगा से तुम्हें यहां से निकल जो बल्देव आजब पर जहांस तयार दो सोचने का वक्त नहीं है बल्देव भाग जाओ यहां से बल्देव यहां से वरना यादी तुम्हें फांसी के तक्त पर ले जाएगा मैं गहतों भाग जाओ जाओ अब आपनी जगे से हिलाता है अश्की सहेब अब आप फसे हैं मेरे चंदल पर उपर उठाओ अज़ाओ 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 पुआ है। उन्हीं गौर्ण टौर्ण गौर्ण तर्ण थाउन के बाराइब थाराइब तर्ण है विल्ग गौर्ण जन्हीं करता है पुलीज पुलीज। पुलीज पुलीज। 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 हुआ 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 है आगे नहीं बढ़ना इतनी नजबिक से मेरा निशाना भी नहीं चुकेगा आगे मत बढ़ो मुझे मुझे भाग जाने तो रुख जाओ गोली मत चलाना बेटा गोली मत चलाना नहीं मैं गोली नहीं चलाना चाता लेकिन अपने बेटे से कह दीजिये आगे ना बढ़े वरना पागल मत बनो बेटा ये तुम्हारा भाई है मैं किसी भाई-बाई को नहीं जानता अगर एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तो मैं तो इस दिन्दा नहीं चोड़ूँगा आगे मत बढ़ो मैं कता हूँ आगे, आगे मत बढ़ो नहीं आगे, आगे मत बढ़ो आगे! यही हुआ? चईल? आगे, को लीचला ही? बेटे, ये गुली मेरे तुम पर नहीं, अपने आप पर चला ही है मैंने तुझे दुझे दुनिया बार की खुशिया दी बेटे, लार दिया, प्यार दिया और उसके नतीजे ने, इन्ही यहाथों से मुझे तरी जान लेनी पड़ी मैं मौत से डरता था, लेकर आज इस मौत को आपका अर्शी बाद साज़कर सिका, सिका करता हूँ डै मैं प्यार आज़ी तुझे दुझे बारे बारे लेकर आज़ी बारे बारे दिया दुझे लेकर देए लेकर आज़ी अर्शी यहाथों। पेटे, बाग के हैसिय से मैंने तुम्हें आज तक कुछ नहीं दिया बड़े पेटे हो ना, आज मैं तुम्हें सबसे बड़ी चीज देता हूँ तुम्हें साक्या की तलाश है ना ये राज साक्या अपने हातों से हाथकरी पेना दो बाज कौने की तोने हातों से हाता है ये। प्यम्हें जाी आख dear रव बजान खर अजर बाजन पर चल्जर का देकि हो ठाम झाल झाल